मानसून का वक्त है और चारों ओर Eye flu यानी कि conjunctivitis फैला हुआ है। यदि आप प्रिकॉशंस नहीं लेते हैं तो यह आपके फैमिली मेम्बर्स को, आपके चारों ओर जो लोग हैं उनको भी फैल सकता है। यदि आप treatment लेट लेते हैं तो आपको ब्लाइंडनेस तक भी हो सकती है। तो viewers, welcome to this brand new video. आज हम बात करेंगे conjunctivitis में और वीडियो की शुरुआत करते हैं कि conjunctivitis को कैसे पहचानें। यदि आपकी आंख लाल है, उससे पानी आ रहा है, डिस्चार्ज आ रहा है, इरिटेबल है मतलब कि कुछ फॉरेन बॉडी सेंसेशन है, कुछ रड़क रहा है, या फिर itching है मतलब जलन हो रही है, तो इसका मतलब आपको conjunctivitis हो सकती है। तो अब बात करते हैं कि conjunctivitis कैसे फैलती है। Eye flu डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से फैल सकता है या फिर इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट से। यह एयरबोर्न ट्रांसमिशन से भी फैल सकता है, मतलब कि खांसी करने से या फिर छींक मारने के बाद यदि दूसरों को कांटेक्ट में आ जाए, या फिर यह स्विमिंग पूल आदि जो कॉमन यूजेज की जगहें हैं उन जगहों से भी दूसरों को फैल सकता है। तो अब बात करते हैं कि जो conjunctivitis यानी Eye flu है यह किस कारण से होता है। conjunctivitis के बहुत से कारण हैं, जिनमें सबसे पहला कारण है एलर्जिक। तो ऐसे में आपको एलर्जन से दूर रहना पड़ेगा। यह बैक्टीरियल हो सकता है, तो ऐसे में आपको डॉक्टर आपका एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब करेगा। यह फंगल इन्फेक्शन से भी हो सकता है, तो ऐसे में एंटी फंगल treatment शुरू करना पड़ेगा। यह वायरल कॉजेज से भी हो सकता है, जैसे कि आजकल फैला हुआ है adenovirus से, यह अपने आप ठीक हो जाता है। तो आपको जल्दी से जल्दी अपने डॉक्टर के पास जाना है, क्योंकि आप नहीं पहचान सकते यह अपने आप ठीक होने वाला है या फिर treatment की ज़रूरत है। और वैसे भी यदि आपने देर कर दिया तो इसने आपके कॉर्निया को यदि इन्वॉल्व कर लिया तो आपको conjunctivitis से वह इन्फेक्शन ट्रांसफॉर्म हो जाएगा कीरेटो conjunctivitis में और आपको ब्लाइंडनेस भी हो सकती है। और जो कॉम्प्लिकेशंस हैं ये ये डिपेंड करती हैं कि किस टाइप का यह इन्फेक्शन है, इसकी ड्यूरेशन क्या है, इसकी सीवियरिटी क्या है और कितनी अर्ली या लेट आपने treatment लिया है। तो इसीलिए अपने डॉक्टर को जल्दी से जल्दी दिखाना ज़रूरी है। तो अब बात करते हैं कि हम क्या जनरल precautions लें कि यह आपसे दूसरों को ना फैले और दूसरों को दूसरों से आपको यह ना फैले। सबसे पहला प्रिकॉशन है कि आप गुड हाइजीन प्रैक्टिस को फॉलो करें, जिसमें शामिल है कि आप अपने हाथों को बार-बार धोएं, खासकर जब आपने अपनी आंखों में, अपने मुंह में, अपने नाक में हाथ लगाया हो। और हाथ धोने कैसे हैं? आपको हाथ धोने हैं साबुन से और पानी से कम से कम 20 सेकंड्स के लिए।
तो अब बात करते हैं दूसरे प्रिकॉशन के बारे में। दूसरा प्रिकॉशन है कि आप अवॉइड करें ऐसे लोगों के कांटेक्ट में आने से जिनको सर्दी खांसी जुकाम हुआ है या फिर आँख का इन्फेक्शन हुआ है। तो अब बात करते हैं तीसरे प्रिकॉशन के बारे में। आपको अवॉइड करना है पर्सनल आइटम्स को शेयर करने से, जैसे कि पिल्लो केसेस, टॉवल, मेकअप का सामान या फिर आई ड्रॉप्स। अब बात करते हैं चौथे प्रिकॉशन के बारे में। आपको क्लीन करना है, डिसइनफेक्ट करना है उन सरफेसेस का जिनके कांटेक्ट में आपके आई ग्लासेस या फिर कॉन्टैक्ट लेंसेज या उनके केसेस जो हैं वो कांटेक्ट में आए हैं, या फिर आपने आँख में हाथ लगा के जहाँ पर आपने टच किया है जिन सरफेसेस पर। तो अब बात करते हैं पांचवें प्रिकॉशन के बारे में। आप यदि कॉन्टैक्ट लेंसेज को यूज़ करते हैं तो आप जो जनरल रिकमेंडेशंस हैं इन्फेक्शन के बचने के लिए कॉन्टैक्ट लेंसेज को यूज़ करने के दौरान उनको फॉलो करें। अब बात करते हैं छठे प्रिकॉशन के बारे में। आपको अपनी आँखों को बार-बार रब नहीं करना है, क्योंकि आप रब करेंगे और दूसरे सरफेसेस पर टच करेंगे तो वह लोगों को फैलेगा। अब बात करते हैं सातवें प्रिकॉशन के बारे में। यह है कि आप अपने मुंह को, अपने नाक को कवर कर लें ऐसे अपनी एल्बो से, या फिर आप टिश्यू पेपर से भी कवर कर सकते हैं, जिससे कि यह दूसरों को ना फैले। तो व्यूअर्स, कैसी लगी ये जानकारी? यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें और वीडियो को पूरा देखें, जिससे कि यूट्यूब की एल्गोरिदम वीडियो को प्रमोट करे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और हेल्थ से रिलेटेड जानकारी के साथ। जय हिंद।